रोयल इंपिल्ड के सबसे कम कीमत वाली बाइक आप सभी के सामने में लेकर आचुका हूँ हंटर 350 की ये बाइक जो ब्लैक डैपर ग्रे के नाम से आजाती है इसका प्राइस सुनकर आप लोग हिल जाएंगे बहुत ही कम प्राइस में मिलती है और यहीं एक ऐसा एकलोता मॉडल है जो रोयल इंपिल्ड में आपको एवरेज में भी मिल जाती है लेकिन फीचर के मामले में क्लासी का टकर दे देती है आज मैं आपको फुल रिब्यू करके दिखाने वाले है टोटल इसमें क्या क्या फीचर से यह सभी चीज़े मैं आज आपको बताने वाला हूँ इसके जो लुकिंग है किस तरह से दिखती है इसके जो फीचर से वो किस तरह दिखती है यह सारी चीज़े आज के इस वीडियो में कम्प्लीट करने वाले है तो वीडियो की भावना में खोने से पहले एक लाइक जरू कर दिए सबसे पहले इस बाइक का नाम जान लेते हैं इस बाइक का नाम है Hunter 350 Dapper Gray ये ग्रे कलर का दिखने वाला बाइक जो सबसे ज़्यादा यूनिक दिखता है ब्लैक कलर की आपको दिखेगी लेकिन ग्रे का ये कंबिनेशन बहुत ही खतरनाग दिखती है तो आइए इस बाइक की टोटल फीचर क्या-क्या मौझूद है एक बार बताना आपको शुरू करते हैं सबसे पहले इंजन की बात करेंगे इसका इंजन 350 CC का दिया गया है बोर की बात करें 75 mm श्ट्रोक की बात करें 85.8 mm कंप्रेसर रेशियो 9.5 संबंदे 1 मैक्सिमम पाउर 20 तसलो 2BHP 600 RPM के साथ मैक्सिमम टॉर्क 2700 RPM के साथ ये सभी चीजे क्लासिक 350 में देखने को मिल जायेगा लेकिन बोर की बात करें तो यहां आपको हंटर में बोर 75 मिलता है क्लासिक में 72 मिलता है बाकि सभी चीजे अभी जो मैंने बताए वो सेम टू सेम क्लासिक और हंटर दोनों में मिल जाता है बाइक के मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो कंपनी क्लेम करती है 114 किलो मिलोड प्रती घंटा की स्पीड सी ये जा सकती है गियर की बात करे 5 गियर इसमें देखने को मिल जाएगा आए चेचीस और सस्पेंशन के बारे में भी एक बार जान लेते हैं फ्रंट सस्पेंशन की बात करे टेलिस कोफी 41 mm फोक्स देखने को मिल जाएगा रियर सस्पेंशन की बात करे 6 step adjustable preload देखने को मिल जाता है आए ब्रेक्स और टायर के बारे में भी जान लेते हैं फ्रंट टायर 110 70 का 17 इंच का alloy wheel के साथ टायर देखने को मिल जाता है और रियर टायर की बात करे ये भी alloy wheel के साथ मिलता है 140 70 17 इंच का ये भी टायर देखने को मिल जाता है आए ब्रेक्स के बारे में जान लेते हैं फ्रंट ब्रेक 300 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा रियर ब्रेक की बात करें 270 mm का डिस्क ब्रेक सिंगल पिस्टन फ्लोटिंग का हैल पर साथ मिल जाता है और ये सारा break out tire same to same आपको classic में भी देखने को मिल जाता है ABS की बात करें तो यहां आपको dual channel का ABS देखने को मिल जाता है same यही still the black में भी dual channel देखने को मिल जाता है आईए headlight के बारे में जान लेते हैं यहां आपको 12 volt का fully halogen light देखने को मिल जागा LED नहीं मिलता है यह midway rain के category में आ रहा है इसमें आपको यहां पी जो indicator देखने को मिल रहा है यह आपको बहुत ही प्यारा black color का आपको back में दिखे है औरेंज color का सामने दिखेगा किस तरह से जलता है यह भी आप देख लिजे पहुत ही प्यारा color का indicator भी देखने को आपको यहां पे मिल जाता है back में भी देखे हैं तो कुछ इस प्रकास से इंडिकेटर भी लेगा चारों इंडिकेटर 1000 बठन से भी आप एक साथ जला भी सकते हैं किलमेटर देखने हुम लेगा trip A, trip B, trip F and audio पर किलमेटर के साथ time भी आप इसमें set कर सकते हैं यह सभी चीज़े इसमें देखने को मिल जाता है यहां side में एक होता है navigation button इसमें यह देखने को आपको नहीं मिलेगा लेकिन classic move हों देखने को मिल जाता है यह भी बहुत बड़ा different देखने को मिल जाता है fuel tank की बात कर तो यहां आपको 13 liter का fuel tank देखने को मिल जाता है जिसमें नए बतलाव E20 के साथ देखने को मिल जाता है आप इसे purchase कर सकते हैं और इसके tank का जो color है gray color का बहुत ही खतरनाक look वाला color मिलता है आपको tank पर बहुत ही प्यारा royal infield का यहापे logo भी देखने को मिल जाएगा जो royal infield को दरसाता है button parts हर बाइकों की तरह same इसमें भी देखने को मिलेगा finally इसमें कौन कौन से accessory लगा है price कितना है mileage किया है वो भी जान लीजिए यहाँ आपको engine card देखने को मिल जाएगा black engine पर black color का engine card देखने को मिलेगा और सामने से आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से engine card देखने को मिलेगा और नीचे आपको यहाँ पर संप guard देखने को मिलेगा यह संप का धोल मिटी कंकर आदी से आपके engine को बचाता है यह आपको metal का मिलेगा बहुत ही प्यारा आपको देखने को मिल जाएगा इसके साथ साथ आप देखेंगे तो यहाँ आपको backrest देखने को मिल जाएगा इस पे भी आपको royal infield का logo भी देखने को मिल जाता है यह भी बहुत ही प्यारा गदीदार देखने को मिल जाता है एंड इसके साथ आपका जुए seat है इस seat पर seat cover भी देखने के मिलता है जो आपका accessory पार्ट में आता है finally इस बाइक के mileage और price की बात कर लेते हैं तो इस बाइक के mileage 35 km प्रती लीटर के इसाब से आपको दे देगा और price की बात करें तो बहुत ही कम price dapper gray mid variant का रखा गया है जो कि 220,000 में आसानी से आप with accessories के साथ आप निकाल सकते हैं अधिक जानकारी के लिए description में दिए कि WhatsApp नमबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मैं आपको accessories के साथ उसी पैसे में दिला दूँगा वीडियो पसंद आथ वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पर पहली बारा चैनल को सब्सक्राइब करकर वेल आकाउन को प्रेस जरूर कर दीजेगा